क्वेश्चन दिया है निम्न को अवरोही क्रम में लिखिए। अवरोही क्रम यानी घटते हुए क्रम में लिखना है। सॉल्व कर लेंगे इसे। ये दिया है क्यूब रूट चार, तो इसको हम लिख सकते हैं चार की पावर एक बटे तीन, और ये दिया है रूट टू, तो इसको हम लिख सकते हैं दो की घात एक बटे दो, तीन की पावर एक बटे छः, और ये दिया है पाँच की घात एक बटे चार। तीन दो छः चार, इनका एलसीएम ले लेंगे तो इनका एलसीएम आ जाएगा बारह। अब इस बारह का गुणा कर देंगे चार की घात एक बटे तीन में, दो की घात एक बटे दो में, तीन की घात एक बटे छः में और पाँच की घात एक बटे चार में। तीन का भाग दे देंगे बारह में चार, तो हो जाएगा चार की पावर चार, दो से भाग दे देंगे बारह में छः, तो हो जाएगा दो की पावर छः, छः से भाग दे देंगे बारह में दो, तो हो जाएगा तीन की पावर दो, और चार से भाग दे देंगे बारह में तीन, तो हो जाएगा पाँच की पावर तीन। चार की पावर चार होता है दो सौ छप्पन, दो की पावर छः होता है चौंसठ, तीन की पावर दो होता है नौ और पाँच की पावर तीन होता है एक सौ पच्चीस। अवरोही क्रम में घटते क्रम में लगाना है तो इनको अवरोही क्रम में लगा लेंगे। दो सौ छप्पन, एक सौ पच्चीस, चौंसठ और नौ, तो हो जाएगा cube root four is greater than, तो हो जाएगा five root four is greater than sixty four is greater than nine six root three. तो ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है इसमें सबसे बड़ी संख्या देखनी है। जो पावर दी है उनका एलसीएम ले लेंगे। यहाँ पर तीन, तीन, आठ और नौ, चार संख्याओं का एलसीएम ले लेंगे तो इनका एलसीएम हो जाएगा बहत्तर। घातें समान कर लेंगे। दिया है दो की पावर एक बटे तीन और तीन का भाग जब बहत्तर में देंगे चौबीस आएगा तो चौबीस का गुणा कर देंगे अंश और हर दोनों में। हमें घातें समान करनी है तो इसको हम लिख सकते हैं दो की पावर चौबीस की पावर एक बटे बहत्तर। इसी तरह से तीन की पावर एक बटे तीन को लिख लेंगे। तीन की पावर दी है एक बटे तीन, इसमें भी तीन दिया है, तीन का भाग देंगे बहत्तर में चौबीस, चौबीस का गुणा कर देंगे अंश और हर दोनों में, यहाँ हो जाएगा चौबीस बटे बहत्तर। तो इसको हम लिख सकते हैं तीन की घात चौबीस की घात एक बटे बहत्तर। इसी तरह से आठ की घात एक बटे आठ को लिख लेंगे। आठ की घात दी है एक बटे आठ, जब आठ का भाग देंगे बहत्तर में नौ बार जाएगा, नौ का गुणा कर देंगे अंश और हर दोनों में। आठ को हम लिख सकते हैं दो की पावर तीन और ये हो जाएगा नौ बटे बहत्तर, नौ अंदर आ जाएगा तो नौ का गुणा हो जाएगा तीन में।
और बाहर हो जाएगा एक बटे बहत्तर। तो इसको हम लिख सकते हैं दो की पावर सत्ताईस की पावर एक बटे बहत्तर। यहाँ पर एक बटे बहत्तर, एक बटे बहत्तर, एक बटे बहत्तर पावर बराबर हो रही हैं। इसी तरह से नौ की पावर एक बटे नौ को लिख लेंगे। नौ की पावर दी है एक बटे नौ, नौ का भाग देंगे बहत्तर में आठ बार जाएगा, आठ का गुणा कर देंगे अंश और हर दोनों में। नौ को हम लिख सकते हैं तीन की पावर दो और आठ अंदर आ जाएगा गुणा आठ और ये हो जाएगा एक बटे बहत्तर। तो ये हो जाएगा तीन की पावर सोलह की पावर एक बटे बहत्तर। सबसे बड़ी संख्या देखनी है, यहाँ पर घातें समान हैं। अब अंदर वाली घातों को देख लेंगे, जो घात सबसे बड़ी होगी वो संख्या सबसे बड़ी होगी। यहाँ पर तीन की घात सोलह दी है, यहाँ पर दी है तीन की घात चौबीस, तो तीन की घात सोलह से तीन की घात चौबीस बड़ा है। और दो की घात सत्ताईस यहाँ पर दिया है दो की घात चौबीस, तो दो की घात सत्ताईस बड़ा है। अब दो की घात सत्ताईस और तीन की घात चौबीस में तीन की घात चौबीस बड़ा है, ये हो जाएगा तीन की घात चौबीस गुणा एक बटे बहत्तर। चौबीस का भाग दे देंगे बहत्तर में तीन, और तीन की पावर एक बटे तीन को लिखते हैं क्यूब रूट तीन। तो सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी तीन की पावर एक बटे तीन, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन दिया है, इसको घटते क्रम में व्यवस्थित करना है, सॉल्व कर लेंगे इसे। दिया है दो की पावर तीन सौ पचास, इसको हम लिख सकते हैं दो की पावर सात की पावर पचास, सात का गुणा करेंगे पचास में तीन सौ पचास, दो की पावर सात होता है एक सौ अट्ठाईस की पावर पचास, सभी घातों को समान करना है। पाँच की पावर दी है दो सौ, तो इसको हम लिख सकते हैं पाँच की पावर चार की पावर पचास, चार का गुणा करेंगे पचास में तो पावर हो जाएगी दो सौ। पाँच की पावर चार होता है छः सौ पच्चीस की पावर पचास, तीन की पावर तीन सौ को लिख लेंगे तीन की पावर छः की पावर पचास, तीन की पावर छः होता है सात सौ उनतीस की पावर पचास, चार की पावर दो सौ पचास को लिख लेंगे चार की पावर पाँच की पावर पचास, चार की पावर पाँच होता है एक हज़ार चौबीस की पावर दी है पचास। सभी घातें समान हो गई हैं तो जिसका आधार सबसे बड़ा होगा वो संख्या सबसे बड़ी होगी। सबसे बड़ा आधार है एक हज़ार चौबीस, तो सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी चार की पावर दो सौ पचास, और इससे छोटा आधार है तीन की पावर तीन सौ का, तो लिख देंगे तीन की पावर तीन सौ, और इससे छोटा आधार है पाँच की पावर दो सौ का, और इससे छोटा आधार है दो की पावर तीन सौ पचास का। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, इसमें सबसे बड़ी संख्या देखनी है, तो यहाँ से सबसे बड़ी संख्या निकाल लेंगे। दिया है तीन की पावर पचास, तो इसको हम लिख सकते हैं तीन की पावर पाँच की पावर दस, और तीन की पावर पाँच होता है दो सौ तैंतालीस की पावर दस। चार की पावर चालीस को लिख सकते हैं चार की पावर चार की पावर दस। चार की पावर चार होता है दो सौ छप्पन की पावर दस। पाँच की पावर तीस, पाँच की पावर तीस को लिख सकते हैं पाँच की पावर तीन की पावर दस। पाँच की पावर तीन होता है एक सौ पच्चीस की पावर दस। छः की पावर बीस, इसको हम लिख सकते हैं छः की पावर दो की पावर दस। छः की पावर दो होता है छत्तीस की पावर दस। पावर सभी समान है, आधार को देख लेंगे, जिसका आधार सबसे बड़ा होगा वो संख्या सबसे बड़ी होगी। तो यहाँ पर सबसे बड़ा आधार दो सौ छप्पन है, तो सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी चार की पावर चालीस। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, इसमें हमें ये देखना है कि किसका मान सबसे बड़ा है। सॉल्व कर लेंगे इसे। x बराबर दिया है जीरो दशमलव दो पाँच की पावर एक बटे दो, तो इसको हम लिख सकते हैं जीरो दशमलव पाँच की पावर दो गुणा एक बटे दो, दो से दो कट जाएगा तो हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच। वाई का मान निकाल लेंगे, जीरो दशमलव चार की पावर दो, जीरो दशमलव चार का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव एक छः। जेड का मान निकाल लेंगे, जेड का मान दिया है जीरो दशमलव दो एक छः की पावर एक बटे तीन, तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव छः की पावर तीन, गुणा कर देंगे एक बटे तीन से, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा तो जेड का मान हो जाएगा जीरो दशमलव छः। सबसे बड़ा मान जेड का है, फिर एक्स का है, फिर वाई का है, तो ये हो जाएगा Z is greater than X is greater than Y. Option C इसका राइट आंसर होगा।